आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है, Verbal Maths By ABHAS SAINI में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एवरेज के क्वेश्चंस मैं कराऊँगा, ठीक है। तीन क्वेश्चन है, ट्रेडिशनल तरीका बताएँगे, स्मार्ट वे बताएँगे। ट्रेडिशनल तरीका थोड़ा सा लेंदी है, ठीक है, स्मार्ट वे थोड़ा सा समझने में मुश्किल है। आप डिसाइड करना आपको कौन सा जाना है। क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, दोनों तरीके बताएँगे हम। यानी कि मैं इसमें आपको पहले क्वेश्चन समझाता हूं, स्मार्ट वे बताता हूं जिससे जल्दी आएगा। ट्रेडिशनल की इक्वेशन भी बता दूँगा मैं, जो सॉल्व करनी पड़ेंगी, उससे थोड़ा कैलकुलेटिव हो जाएगा। सवाल पढ़ते हैं पहले कि एक क्लास है मान लीजिए, उसमें कुछ बच्चे हैं, एक स्टूडेंट है जिसका 30 किलो वजन है, वो आ गया क्लास में, तो एवरेज है ना क्लास की वो एक से बढ़ गई। यदि एक और बच्चा, वन मोर स्टूडेंट जिसका वेट 30 केजी था, वो आ गया, तो एवरेज वेट जो है क्लास का वो 1.5 किलो से बढ़ गया। तो what is the original average weight of the class? आप सबसे पहले देखिए, मान लीजिए हम मान लेते हैं कि एन थे बच्चे, फिर एन प्लस वन हो गए और फिर एन प्लस टू हो गए, ऐसे मान लीजिए, ठीक है। जब एन थे एवरेज थी मान लो ए, बाद में एवरेज हो गई ए प्लस वन और बाद में हो गई ए प्लस, आपने बोला कि डेढ़ बढ़ गई ओरिजिनल पे, ऐसे करके ये फॉर्मेट है, क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो मैं इसको पहले स्मार्ट वे से बताता हूं, स्मार्ट वे से बताता हूं। आप ऐसे देखिए, अगर मिडल वाली तीन एवरेज है, पहले ये ओरिजिनल है, फिर एक के आने के बाद वाली एवरेज है, फिर एक और बच्चा आ गया उसके आने, आने के बाद वाली एवरेज है। आप ऐसे देख लीजिए कि मान लीजिए पहले कुछ बच्चे थे जिनकी एवरेज थी पांच पांच पांच, तीन बच्चे थे मान लो। देखो एक 9 किलो का बच्चा और आ गया तो एवरेज कितनी हो जाएगी अब? तो आप बोलोगे कि सब में एक एक बढ़ गया, एक एक बढ़ गया, एक एक बढ़ गया, और ये भी पाँच में तीन इधर बांट दिए, तीन इधर बांट दिए, तीन इधर बांट दिए, अब छह, यानी कि छह ये है, छह ये है, छह है, सबकी एवरेज एक एक से बढ़ गई। नौ के आने से सबकी एवरेज एक एक से बढ़ गई। तो मैं क्या नौ से छह पे कैसे पहुंचूँगा? तो मैं ऐसे कर सकता हूं, नौ माइनस जितने थे पहले एन थे इंटू वन, यानी मैं ये कह रहा हूं कि मेरे पास मान लो तीस था, तीस आया, तो जितने थे आपके पास एन इंटू वन, ऐसे हो गया। सिमिलरली आपने बोल दिया कि एक और बच्चा आया जिसकी तीस थी, अब मुझे फिर से मिडल पे पहुँचना है। अब इनके बीच का डिफरेंस, इसके बीच का डिफरेंस वन था, इसके बीच का डिफरेंस पॉइंट फाइव है, और एन प्लस टू की बात हो रही है, मतलब कि पॉइंट फाइव और दो एक्स्ट्रा। ये भी देख लो, ऐसी समझ लो मैंने क्या किया, मैं मिडल वाली एवरेज, यानी कि ये जो मिडल की एवरेज है ना, उसको इक्वेट कर रहा हूं, मिडल की एवरेज है उसको इक्वेट कर रहा हूं, ठीक है। तो आपने बोल दिया thirty minus N, thirty minus point five N और माइनस वन, इससे कट गया, यानी point five one, point five N बराबर वन आ गया, एन की वैल्यू हो गई टू। यानी कि आपने बोल दिया सीधी सीधी बात है, अगर मुझे मिड एवरेज चाहिए होती तो दो माइनस कर दो अट्ठाईस, लेकिन मुझे मिड एवरेज नहीं चाहिए, मुझे मिडल की एवरेज नहीं चाहिए। आपने बोल दिया ओरिजिनल एवरेज बताओ, तो अगर ये अट्ठाईस थी तो एक कम कर दो, ये तो ए प्लस वन था ना मिडल एवरेज, तो सत्ताईस। अब ये है तो बहुत आसान, लेकिन इसको समझना बड़ा मुश्किल है। और ट्रेडिशनल देखोगे, ट्रेडिशनल कैसे होगा वो देखो, वो कैलकुलेटिव बैठ जाएगा। ट्रेडिशनल में आप ऐसे मान लो कि एन लोग थे और एवरेज थी, ये थे मेरे नंबर ऑफ जितने भी स्टूडेंट्स थे, और एवरेज मान लो आप एक्स थी एवरेज, ठीक है। तो आप बोल रहे हो पहले एवरेज थी एन एक्स, ठीक है, मैंने बोला तीस किलो का और आ गया, तो नई एवरेज कितनी आएगी? नई एवरेज आएगी जो नंबर ऑफ लोग थे वो एक से बढ़ गए और एवरेज भी एक से बढ़ गई। एक इक्वेशन तो ये रही कि भाई एन एक्स प्लस थर्टी, इसको भी सॉल्व करोगे एन एक्स और यहाँ पे एन है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे वन है, यानी इससे ही कट गया, यानी एक इक्वेशन तो ये आ गई, ठीक है। एक और इक्वेशन कैसे बन सकती है, देखो ये ट्रेडिशनल है, ट्रेडिशनल क्यों नहीं करा रहा वो समझा रहा हूं। मान लो एन एक्स थर्टी था, एक और आ गया, तीस किलो का और आ गया, तो अब क्या हुआ, नंबर ऑफ स्टूडेंट तो बढ़ गए दो से, यानी एन प्लस टू हो गया इंटू, और जो एवरेज थी वो कितने से बढ़ गई, डेढ़ से बढ़ गई, यानी कि एक्स प्लस डेढ़। फिर से इसको सॉल्व करोगे एक इक्वेशन और आ जाएगी। तो ये करने वाला तरीका नहीं है, तो इसलिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी हमारे को। ट्रेडिशनल तरीका थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, ठीक है। तो मैंने ये वाला मेथड बनाया है ताकि आप कर पाओ। अब ये होगा कैसे, वो कैसे समझ में आएगा, जब तक एंड होगी ना क्लास में तब तक लगेगा डुएबल है, अभी नहीं लग रहा होगा। देखो एक बार और, जैसे मान लीजिए ये कि क्लास में कुछ बच्चे थे, ये तो हो गया। देखो फिर से देख लो, मैं इसको एक बार और करा देता हूं कि आपको मिड एवरेज पे जाना था तीस, सब में से एक कम हो गया, ठीक है, दूसरा बच्चा है उसकी लिख दो, और एन प्लस टू, और कितना कम हो गया, अगर इसमें से मैं बात कर रहा हूं कितने का डिफरेंस है, पॉइंट फाइव, ये यहां से आपका सीधा एन आ जाएगा। एन का मतलब है जो भी आ, मेरा मेरे पास स्टूडेंट थे जितने भी थे, तो आपने बोला एन की वैल्यू मेरी आ गई थी टू, यानी कि जो मेरा मिड एवरेज, ये मिड एवरेज है, मैं किसको इक्वेट कर रहा हूं, मिड एवरेज को, तो एन की वैल्यू अगर टू है तो मिड एवरेज आ गई अट्ठाईस, लेकिन आपको ओरिजिनल चाहिए थी, यानी मिड का मतलब है एक बढ़ने के बाद, ओरिजिनल का मतलब है सत्ताईस। एक और करके दिखाते हैं, फिर से देखना, ठीक है।
ये वाला देखो अब, ठीक है, 78 को ऐड किया, मान लो कुछ बच्चे थे वही करूंगा, 78 को ऐड किया, दो से बढ़ गई यानी कि टू इंटू एन, ठीक है। एक और टीचर आया जिसकी थी 66, ठीक है, और जो डिफरेंस है वो डेढ़ का है, ठीक है, और आपने बोल दिया एन प्लस टू, पूछा वही है ओरिजिनल, तो आपने बोल दिया 78 माइनस टू एन, 66 माइनस डेढ़ एन माइनस तीन, ठीक है। तो यहां पर आपका आ गया बारह, बारह और यहां पे तीन पंद्रह आ गया, ठीक है। यहां से मैंने माइनस किया बारह और यह तीन पंद्रह, और यहां पर आपका आ गया पॉइंट फाइव एन, ठीक है। तो अगर आप जैसे ही एन को करोगे यहाँ पे तीन, एन की वैल्यू आ गई तीस, जैसे ही तीस आई, अब मुझे पता है ये मिडल एवरेज है, तो 78 में से जैसे ही आप करोगे डबल, तो यानी कि 60 यहां पे कर दिया ना 60, तो 18, लेकिन मुझे पता है कि ये मिडल है, 18 है जब दो से बढ़ गई तो पहले कितनी थी 16, खत्म। थोड़ा सा आपको थोड़ा सा क्रैम करना पड़ रहा है इसमें, वरना इसका ट्रेडिशनल देखो कैसे जाएगा। ट्रेडिशनल बता दूं, ट्रेडिशनल जाएगा ऐसे, समझना कैसे जा रहा है, ट्रेडिशनल भी समझ लो आप। ट्रेडिशनल ये लो, ट्रेडिशनल की इक्वेशन देखो आप कि मान लो एन स्टूडेंट थे, एक्स एवरेज थी, तो पहले एवरेज थी एन एक्स, आपने बोल दिया जी 78 आ गया, तो अब एवरेज कितनी हो गई, एवरेज लोग तो बढ़ गए एक से, एक बच्चा बढ़ा और एवरेज दो से बढ़ गई, एक इक्वेशन ये आ गई। दूसरी देखो एन एक्स प्लस 78, एक और आ गया, किसका आ गया 66, तो लोग तो बढ़ गए दो और एवरेज कितने से बढ़ गई साढ़े तीन। तो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके भी कर सकते हो आप, क्योंकि एवरेज का मतलब क्या होता है भाई, एवरेज का मतलब कितना होता है, नंबर इंटू सम, इन दोनों का प्रोडक्ट, ये न्यू एवरेज है, ये भी न्यू एवरेज है, ठीक है। यानी कि मैं अगर बोलूं एवरेज की बात कर रहा हूं, आपने बोल दिया एवरेज होती है सम अपॉन एन, आप सम को इक्वेट कर दो कि एवरेज इंटू एन, ये सम आ गया, ठीक है। मेरे पास पहले सम था 78 का सम और आ गया, यानी कि मैंने सम बराबर सम कर दिया। ट्रेडिशनल का मतलब ये है सम बराबर सम। एक और करके दिखा देते हैं अगर ट्रेडिशनल जाना है तो, कि जैसे मान लीजिए क्लास में 76, मतलब वही मान लो एन लोग थे और एक्स थे, 76 सम इतना हो गया, तो वो तब होगा जब एक बंदा बढ़ गया और एवरेज दो से बढ़ गई, एक तो ये आ गई। फिर देखो एन एक्स प्लस 76, आपने बोल दिया जी 50 और आ गया, 50 और आ गया, अब ये तो दो से बढ़ गए और एवरेज कितने से बढ़ गई, तीन से बढ़ गई। तो आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके भी कर सकते हो। कई लोग क्या करेंगे, इक्वेशन लिखेंगे और बोलेंगे हमने तो हिट एंड ट्रायल लगा दिया था, नहीं, इक्वेशन सॉल्व करके कर सकते हो। या फिर जो तरीका मैंने बताया है कि भाई 76 था, और एन टू इंटू एन, ठीक है। और अगर मैंने बोल दिया फिफ्टी है माइनस एन प्लस टू, तीन है, एक का डिफरेंस है वन, तो यहाँ पर आपका आ गया seventy six minus two n, तो fifty minus n minus two, तो यहाँ पर आपका आ गया छब्बीस और यहाँ पर आपका आ गया दो अट्ठाईस, और यहाँ पर आपका आ गया एन, एन की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठाईस आ रही है, बिल्कुल ठीक है, एन की वैल्यू अट्ठाईस आ रही है। तो आपने बोल दिया ये तब था जब दो, what is the then average of the N अट्ठाईस, बिल्कुल ठीक है। अब इसको पुट कर दो, इधर पुट कर दो, मिड एवरेज कैसे निकालोगे, सेवेंटी सिक्स में से फिफ्टी सिक्स चला गया तो बीस, अगर ये बीस है, ये मिडल की एवरेज है, ओरिजिनल पूछी है तो अठारह आ गया। इस टाइप के क्वेश्चन कराने थोड़े भारी रहते हैं, क्यों कराने भारी रहते हैं, बच्चे इसको कर नहीं पाते, वो भी रियल टाइम में। तो इसका एक मेथड बना दिया गया है, क्योंकि जब आप ट्रेडिशनल जाते हो ना तो इक्वेशन सॉल्विंग है। देखो करने को ये भी कर सकते हो आप, ऐसी बात नहीं है कि एन एक्स, एन एक्स से एन एक्स तो कटेगा ही कटेगा, ठीक है, two n plus x plus two, तो यहाँ पर आप बोल दोगे ठीक है ये आपका सेवेंटी सिक्स, इसको भेज दो सेवेंटी फोर, तो यहाँ पर आपका क्या टू एन प्लस एक्स, एक इक्वेशन ये आ गई, इसको देख लो n x plus seventy six plus fifty, यहाँ पर आपका आ गया n x plus three n plus two x plus six, तो आपने बोल दिया एन एक्स से एन एक्स कट गया। अब यहाँ पर अगर आप बोलोगे छह माइनस कर दोगे सत्तर, एक सौ तीस, और यहाँ पे भी three n plus two x. अब मेरे को पता है कि मेरे को निकालना क्या है, मेरे को ओरिजिनल एवरेज निकालनी है, यानी मेरे को एक्स निकालना है। एन को इसको तीन से मल्टीप्लाई करो, इसको दो से मल्टीप्लाई करो, एक्स की वैल्यू आ जाएगी। बट ये काफी कैलकुलेटिव है, पेपर में इतना सब नहीं कर पाते बच्चे, तो इसलिए इसका एक मेथड बना दिया। अब ये जो वीडियो है ना, ये मैं सोच रहा था कि ना दूं, बट बच्चों ने कमेंट्स में डाला कि ये वाला मेथड, ये मतलब ये वाले क्वेश्चंस बता दो, इसलिए मैंने कहा करा ही देता हूँ, ठीक है। अब ये समझना ना समझना आपके हाथ में, तीन चार बार देखोगे आपके कंट्रोल में आ जाएगी चीज, ऐसी बात नहीं है कि नहीं आएगी, इतने भी गधे नहीं हो। चलिए, thank you so much, session dismiss, bye bye.